226 बज़ेया और मारी में नहीं बाहर का नजारा क्योंकि हमारी पालगन के बहुत अच्छा नजारा है आपको दिखा के अपने प्रेंके अमरा से इस पहले के वहां पे बादला जाएं तो फाइनली जिस चिंसका इंतजार था वू आगया है अधर है बादल और जो स्नो वाले बादल मतलब पहाड़ है वह उसके उपर है बादल तिखाते हूं आपको जूम बरके यह देखो और इदर होगे हमारा संराइज जैसे तुम ने रहे है और इदर नहीं को सब्सक्राइज अधर है तो फ्रेंट्स अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको यहां से सूरज जुकते हुए दिखाया था पूरा मतलब संराइज जी हो रहा था वो दिखाया था और अभी जब तयार ही हुए हैं होटेल से चेक आउट करने के लिए और अगल देर में ही तेज बारिश होने लगी है बहुत ही ज़्यादा था देन बर्फ की काली घटा चा चुकी है चुकी है काले काले बादल और हम आनंग ले रहे हैं मौसम का पूरी तरीके से इसके बाद में जैसे बारिश रुकेगी हम लोग जाएंगे यहां से चेक आउट करके अपने नए होटेल में चेक इन करेंगे और फिर वहां से जो घूमने जाएंगे वो मैं आपके साथ में आगे वीडियो में शेयर करने वाली हूँ तो फ्रेंट्स बारिश थोड़ी रुकी है तो हम आगें अपने नेक्स होटेल में यहां पर आने के बाद में इतनी तेज बारिश टार्ट हुई है न मैं बता नहीं सकती हूँ वीडियो में यहां पर हमने अपना इनक्लूड करने अपना पर जाने के तो अब और बारिश रुकेगी। और मौसम थोड़ा अच्छा होगा तो हम लोग घुमने जाएंगे बाहर और देखो कितना जादा आवसम मौसम हो रखा था यहां पर आने के बाद में बारिश का भी एक अलगी हम लुटफ उठा रहे हैं और देखो बारिश हो रही है और बिजली भी कड़क रही है काली काली गटाएं चाही हुई है बहुत ही सुन्दर नजारा था और यह होटेल ना बहुत जादा उंचा था मतब इसमें तीन चार फ्लोर थे और इसके ऊपर जो थी किचिन थी तो जब हम ब्रेक्वास्ट करना है थे ना तो बहुत ही अमेजिंग नजारा था और अब यहां पर हम खा रहे हैं खाना और फिर देखने क्या करते हैं करते हैं तो फ्रेंट्स बारिश के रुकने के बाद में हम लोग जो है निकल गए थे घूमने के लिए तो हम अभी जा रहे हैं नामग्याल मोनेस्ट्री है यहाँ पर बहुत ही जादा फेमस है तो हमने सोचा कि चलो पहले वो घूम लेते हैं और उसका रास्ता जो था ना बिल्कुल पास ही था हमारे होटेल के तो हम लोग जो है पैदल ही यहाँ से आ गए थे हालंकि मेरी जो है बिल्कुल भी तब ठीक नहीं थी फिर भी वाकिंग डिस्टेंस पर ही था तो हम लोग यहाँ पर आ गए थे तो फ्रेंड्स हम नामगयाल मट पहुँच चुके हैं यहाँ का बाहर का रास्ता है और यहाँ से जब इस रास्ते से आप अंदर मट की तरफ जाते होना तो आपको बहुत ही सुंदर सुंदर पहाड दिखेंगे बर्फ से ढखे हुए और साथ में भी बहुत ही ग्रीनरी है यहाँ पर आपको हरी भरी जो है यहाँ पर हरी आली दिखाई देगी जो कि मैं आपको शो भी कर रही हूँ वीडियो में और यहाँ से सीधर जाते जाओगे आप तो सामने आपको एक लाइब्रेडी मिलेगी और लाइब्रेडी के राइट साइड आप जाओगे तो वहाँ पर है नामगयाल मठ का जो रास्ता है छोटा सा उससे आपको अंदर की तरफ जाना होगा और इससे आप जो है नामगयाल मठ पहुंच जाओगे और यहां पर ना मैं आपको वीडियो में भी शेयर करूंगे कि किस तरीके से लाइबरेडी बनी हुई है सामने और फिर आगे ज कारण लिटल हासा या धासा की नाम से भी जाना जाता है नामगयाल मठ कैसी जगह है जहां आप तिबबत के समरिध इतिहास और संस्कृति के बारे में जान सकते हैं तिबबती मंदर की शानदार वास्तुकला और कला को देख सकते हैं ध्यान और प्रातन स्त्रों में भाग और दलाई लामा की शिक्षाओं और सारजनिक शिरोताओं में शामिल हो सकते हैं। प्रातना जंडा एक रंगीन कपड़ा होता है जिस पर प्रातना और मंतर छपे होते हैं जिनके बारे में माना जाता है कि वे सबी प्राणियों में सकरात्मक उरजा और आशिरवात फैलाते हैं। बिख्षू और स्थानिया लोग प्रातना के जंडों को खंबों, पुलों, छटों और पहाडों पर फराते हैं और हवा को प्रातना और मंतरों को दुनिया तक ले जाने देते हैं। मक्षन का दीपक एक छोटा बरतन होता है जिसमें घी या तेल भरा होता है, जिसमें एक बाती होती है जो तेज लौके साथ जलती है। बिक्षू और भगपुद्द और अन्य देवताओं को ग्यान और आत्म ग्यान के प्रतीक के रूप में तथा अंदकार और अग्ञानता को दूर करने के तरीके के रूप में मक्षन के दीपक अर्पित करते हैं। नाम ग्यालमट में आने का सबसे अद्भुत अवसर दलाही लामा की सिक्षाओं और सारजनिक श्रोताओं में शामिल होना है जिने दुनिया भर में लाखों लोग उनकी बुद्धी मता, करुणा और करिश्मे के रूप के लिए पूचते और सम्मान देते हैं दलाही लामा साल में कई बार सिक्षाओं और सारजनिक श्रोता देते हैं आम तोर पर फरवरी, मार्च, मई, जून, सितंबर और अक्टूबर के महीनों में और कभी-कभी विशेश अवसरों पर जैसे कि उनका जनम दिन, तिबबती नवर्ष और नॉबल शांती पुरसकार की साल गिरए अब बात करते हैं तसूग लाग खांग परिसर के बारे में जो अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये तिबबत का सबसे बड़ा मंदिर है इसमें तसूग लाग खांग मंदिर, तिबबत संग्रालिया और दलाई लामा का निवास थान है तसूग लाग खांग मंदिर परिसर का मुख्याकरशन है जिसमें बुद्ध, शाक्यमुनी की 9 मीटर उंची सोने की परत चड़ी मूर्ती है साथ ही चेनरे, जिंग और गुरू रेने पहुचे की मूर्तियां भी है मंदिर में थंका, पेंटिंग, भित्ती, चितर और अवशेशों का एक सम्रिद संग्रह भी है जो बुद्ध के जीवन और शिक्षाओं और तिबबत के इतिहास और संस्कृती को दर्शाती है जो बुद्ध। झाल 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 तो फि्रेंट्स नाम गयाल मुनैस्ट्रि घुमने के बाद में हम लोग आ गए थे मुनैस्ट्रइ से भाहर अब जाएंगे तिबबत मियूजिम देखने के लिए लेकिन उससे पहले ही हमने देखा कि नाम गयाल जो मनेस्ट्री है उसके सामने एक तिबबत मार्केट लगा हुआ था और रोपवे भी था तो रोपवे में जाने में मम्मी को बहुत जादा डर लग रहा था और मुझे भी डर लगता है रोपवे में तो मैं वहां पर हम लोग नहीं गए और उसके बाद में हम इस जो कि हमारे पास में चार बैक पैक थे और हम उसी में ही जो है अपना समान लेके जाना चाहते थे तो मैं यहां पर आपको शो कर रहे हूं कि जैसे तिबबत मार्केट जो है वो किस तरीके से लगा हुआ था तो आई होप आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आएगा अगर वी वीडियो का नोटिफिकेशन मिले और आप तिबबत म्यूजियम का वीडियो भी देख सको तो अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट अच्छे से चोटे से वीडियो के साथ में तब तक के लिए बाई बाई